Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर आज हम बनाएंगे बॉइल्ड एग्स। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अंडे बॉईल करने के लिए हमने तीन अंडे लिए हैं और इसमें इतना पानी ऐड करेंगे कि अंडे पानी में अच्छे से डूब जाए। तो यहाँ पर हमने पहले से पानी को बॉईल नहीं किया, अंडे ऐड करने के बाद हमने इसमें पानी ऐड किया है। और इसे बॉईल करने के लिए हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इन अंडों को 10 से 12 मिनट के लिए बॉईल करेंगे। तो हमने मीडियम फ्लेम पर अंडों को 12 मिनट के लिए अच्छे से बॉईल कर लिया है। अंडे बॉईल हो चुके हैं तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे कवर करके हम 10 मिनट के लिए ऐसे ही रखेंगे। 10 मिनट के बाद इसे खोलेंगे और अंडे जब ठंडे हो जाएंगे तो इसे हम छील लेंगे। तो अंडों को हमने अच्छे से ठंडा करने के बाद छील कर इस तरह से हर एक अंडे में से दो पीसेस कट कर लिए हैं और अब हम इनको फ्राई करेंगे। वैसे तो ये स्टेप टोटली ऑप्शनल है, लेकिन उबले हुए अंडों को थोड़ा और टेस्टी बनाने के लिए हम इसे थोड़ा सा फ्राई करेंगे। इसलिए हमने यहाँ पर एक टीस्पून जितना तेल अच्छे से गर्म कर लिया है और तेल को हमने पूरे पैन में स्प्रेड कर दिया है और इसमें एक एक करके अंडा रखते जाएंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और अंडे की नीचे की साइड थोड़ी क्रिस्पी ना हो जाए तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। इन अंडों को हम सिर्फ एक तरफ से फ्राई करेंगे और इसके ऊपर की साइड पर हम थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर स्प्रिंकल कर देंगे और इसी के साथ हम इसमें थोड़ा सा नमक भी स्प्रिंकल कर देंगे। प्रोटीन और आयरन से भरपूर उबले हुए अंडे इम्यूनिटी बूस्ट करते हैं। तो इन उबले हुए अंडों को थोड़ा और चटाकेदार बनाने के लिए हमने ये प्रोसेस की है। वैसे अगर आप इसे ना फ्राई करना चाहें तो ऐसे ही काली मिर्च और नमक स्प्रिंकल कर सकते हैं। 30 से 35 सेकेंड के बाद आप देखेंगे कि अंडे की नीचे की साइड थोड़ी क्रिस्पी हो गई है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ करके इनको पैन में से निकाल लेंगे। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।